नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आटे से नारियल वाले बिस्किट बनाने जा रहे हैं। तो नारियल बिस्किट बनाने के लिए पहले हम एक बड़ा बर्तन लेंगे और उसमें पाँच चम्मच हम घी डालेंगे। घी के जगह पर आप मक्खन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। घी घी में हम फिर आधा कप पिसी हुई चीनी थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। एक ही साथ चीनी नहीं डालेंगे हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और इसे मिलाते जाएँगे। ये देखिए, इस तरह से हमें मिलाना है। सारा चीनी डाल देंगे और हम इसे थोड़ा थोड़ा करके मिलाएँगे। पिसी हुई चीनी इसमें अच्छे से मिक्स हो जाती है। देखिए, इसे फेंटने के बाद ये बिल्कुल हल्का हो गया, क्रीम के जैसा हो गया ये। अब इस इस समय हम लोग यहाँ पे दो कप गेहूँ का आटा डालेंगे। इसे छान कर हम डालेंगे जिससे ये इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएगा। इस तरह से हम इसे हिलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, ये मिक्स हो चुका है। अब इसमें हम एक चौथाई कप मैदा डालेंगे। मैदे को भी छान कर हम डालेंगे जिससे ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और चुटकी भर हम इसमें नमक डालेंगे। एक एक चम, एक तिहाई चम्मच हम इसमें बेकिंग पाउडर डालेंगे। सभी चीज़ों को डालकर हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। ये है आधा कटोरी, आधा कप है नारियल का चूरा, नारियल पाउडर हम इसमें डालेंगे। आप एक ही कप से सारा कुछ नाप कर ले तो अच्छे से हमारा बिस्किट बनेगा। बर्तन नापने का या तो कटोरी ले या कप ले, जो भी ले, सभी से हम एक ही से सारा चीज़ नाप कर लेंगे और इसे हम देखिए अच्छे से मिक्स कर रहे हैं। बिल्कुल हल्के हाथों से इसे पहले हमें मिलाना है। धीरे धीरे करके हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए हमारा ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। हम इसे आपको बांध कर दिखा रहे हैं। देखिए मुट्ठी बंधने लगा है, आटा हमारा बंधने लगा है। इससे हम ये समझेंगे कि इसमें हमारा सभी कुछ अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें हम आधा कप दूध डालेंगे। दूध हम थोड़ा थोड़ा करके इस्तेमाल करेंगे, एक ही साथ सारा दूध नहीं डालना है। दूध को थोड़ा थोड़ा डालकर इस्तेमाल करना है दोस्तों, तभी हम इससे आटा तैयार करेंगे। देखिए इस तरह से हमें इसका आटा लगाकर तैयार करना है।
ज़्यादा सख्त आटा हमें नहीं चाहिए, जैसा हम रोटी बनाते हैं उसी तरह का हमें आटा चाहिए। ये गेहूं का आटा है, इसलिए ज़्यादा सख्त हम नहीं करेंगे। ये बाद में थोड़ा और सख्त होगा, इसे छोड़ देंगे हम। दस मिनट के लिए ढककर हम इसे छोड़ देंगे, जिससे आटा हमारा अच्छे से सेट हो जाएगा। देखिए हमारा दस मिनट हो चुका है और आटा हमारा अच्छे से सेट भी हो चुका है। इसे थोड़ा और हम मिला लेंगे हाथों से, इस तरह से मसल कर। ऐसा ही आटा हमें बिस्किट के लिए चाहिए। अब हम हाथ में आटे का लोई लेंगे और जितने साइज़ की हमें बिस्किट बनाना है उस साइज़ से हम तोड़ लेंगे। एक प्लेट लेंगे और प्लेट में हम लोई को तोड़ तोड़ के लोई बनाकर रख लेंगे। देखिए इस तरह से हम लोई बनाकर रखेंगे। नारियल का बिस्किट बहुत ही टेस्टी होता है और इसे हम आज बेक करके नहीं बनाएंगे, इसे हम तल कर बनाएंगे। एक छन्नी लेंगे और पेड़े बनाकर हम ऊपर इस पे इस तरह से हल्का हल्का दबाएंगे, जिससे ये इसमें एक अच्छा सा डिजाइन बन के आएगा। देखिए हल्के हाथों से इसे दबाना है, ज़्यादा ज़ोर से ज़्यादा ताकत लगा के ना दबाएं इसे, बस हल्के हाथों से दबाएं। देखिए कितना सुंदर सा डिजाइन इसके ऊपर उभर के आया है। इसी तरह से हम सारे बिस्किट तैयार कर लेंगे। हमारा सारे बिस्किट तैयार हो चुका है। अब इसे हम तल लेंगे। तलने के लिए कढ़ाई में तेल लेंगे और इसे गर्म होने देंगे। तेल हमारा गर्म हो गया है। अब इसमें हम बिस्किट डाल रहे हैं। तेल हमारा ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, इसे धीमी आग में ही हमें तलना है, तभी बिस्किट हमारा खस्ता बनेगा। इस तरह से बिस्किट डालकर हम इसे एक साइड से सिकने देंगे, फिर पलट लेंगे। देखिए इस तरह सारे बिस्किट को हम तल लेंगे। अब इसे हम निकाल लेते हैं। हमारा बिस्किट फ्राई हो, हो चुका है। देखिए दोस्तों कितना सुंदर, कितना अच्छा हमारा बिस्किट बना है, बिल्कुल खास्ता बिस्किट बना है, नारियल बिस्किट। इसे मैं आप लोगों को तोड़ के दिखा रही हूँ दोस्तों। देखिए ये बहुत ही खास्ता बना है। आप इसे महीने भर रख के स्टोर रख करके खा सकते हैं। तो मेरा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, धन्यवाद। मिलते हैं अपने नए वीडियो में।